हाँ जी बच्चों, good morning, good afternoon, good evening, जब भी आप ये लेक्चर सुन रहे होंगे। सो अपन स्टार्ट कर रहे हैं सीएमए फाइनल का डायरेक्ट टैक्सेशन। ठीक है, मैं सीए हिमांशु खंडेलवाल, मैं आप लोगों को क्या पढ़ाऊंगा, डायरेक्ट टैक्सेशन पढ़ाऊंगा। ठीक है, सीएमए फाइनल के लिए कल अपना रिजल्ट आया है। सो अभी आप जो है फाइनल में आ चुके हैं, इंटर का कल काफ़ी अच्छा रिजल्ट गया। ठीक है, सो अब हम जो तैयारी करेंगे वो जाहिर सी बात है फाइनल के लिए करेंगे। तो बच्चों सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये है कि इंटर में इंटर में हम लोग जो डायरेक्ट टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स पढ़कर आ रहे हैं इंटर लेवल पे, वो आपका फिफ्टी फिफ्टी मार्क्स का था। ठीक है, तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं बहुत समराइज रूप से हमने टैक्सेशन को पढ़ा था, बहुत ही समराइज रूप से। लेकिन यहां अब आप लोगों का डायरेक्ट टैक्सेशन का हंड्रेड मार्क्स का पेपर अलग है और इनडायरेक्ट टैक्सेशन का हंड्रेड मार्क्स का पेपर अलग है। तो जाहिर सी बात है सौ मार्क का पेपर है और फाइनल का है, तो आपको डेप्थ नॉलेज अब चाहिए होगी टैक्सेशन में, डेप्थ नॉलेज चाहिए होगी। ठीक है, केस स्टडीज चाहिए होगी, प्रोविजंस को आपको समझना होगा, प्रोविजंस को आपको एनालाइज करना होगा, उसको कंक्लूड करना होगा। ठीक है, सो पूरी जो कहानी है वो डेप्थ नॉलेज की है। ठीक है, आपको उसी तरीके से प्रिपेयर होना है। अब प्रिपेयर अपन किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप चलेंगे वो मैं आप लोगों को बताऊंगा। ठीक है, जितना मैं आपको बताऊं आप उतना ही करें। ठीक है, जिस दिन मैं कहूं कि आज आप प्रैक्टिस क्वेश्चंस करें तो आप प्रैक्टिस क्वेश्चन करिएगा। किसी दिन मैं कहूं कि आज हम प्रोविजंस ही देखेंगे तो हम सिर्फ प्रोविजंस को ही समझने की कोशिश करेंगे। बट मेरा यह मानना है कि जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट डायरेक्ट टैक्सेशन में या इनडायरेक्ट टैक्सेशन में है वो प्रोविजंस हैं। ठीक है, कि जो भी सेक्शन में लिख दिया है, जो भी सेक्शन में लिख दिया है वो लिखा हुआ हम हमारे केस में उसको कैसे अप्लाई कर पाएंगे, कैसे अप्लाई कर पाएंगे कि ठीक है हमारा एक अच्छा खासा पीजीबीपी का क्वेश्चन आया, ट्रेडिंग पी एंड एल आया, ठीक है, हम उसको प्रॉपर वे में जो टैक्सेबल प्रॉफिट निकालेंगे, तो टैक्सेबल प्रॉफिट निकालने के लिए आप जो भी उसमें एक्टिविटी, जो भी आप चीज करेंगे वो सेक्शन को रेफरेंस देते हुए करेंगे। इंटर में इतना हमने सेक्शन का रेफरेंस नहीं दिया था, बट फाइनल लेवल पे ये मस्ट है। आप कोई भी बात कहेंगे वो सेक्शन के रेफरेंस के साथ कहेंगे तो जाहिर सी बात है आपके मार्क्स उतने ही बेहतरीन आएंगे। ठीक है, सो हम स्टार्ट कर रहे हैं डायरेक्ट टैक्सेशन। ये आपको पता ही है कि टैक्स दो पार्ट्स में डिवाइडेड था, एक डायरेक्ट है एक इनडायरेक्ट है। ठीक है, हम जो डायरेक्ट टैक्स पढ़ रहे हैं वो इनकम टैक्स है। वो कौन सा टैक्स है? इनकम टैक्स है। और वो टैक्स है किसके ऊपर? इनकम के ऊपर। किसके ऊपर? इनकम के ऊपर। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात जो टैक्सेशन की है, टैक्सेशन में जो डायरेक्ट टैक्स है और जो डायरेक्ट टैक्स में इनकम टैक्स है और जो income tax is a tax on income है, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम इनकम कौन सी ईयर की लेंगे और टैक्स कौन से ईयर का हम लेंगे, क्योंकि आप लोगों को यह बहुत अच्छे से पता है कि जो इनकम हम लेते हैं कुछ हर साल बजट आता है। अभी लेटेस्ट एक फरवरी दो हज़ार चौबीस को बजट आया है, अगले साल फिर आएगा, अगले साल फिर आएगा। जब हर साल बजट आता है तो कोई ना कोई चेंज लेकर आता है, कोई ना कोई चेंज लेकर आता है। तो हम लोग जो टैक्स पढ़ते हैं वो टैक्स किस ईयर के लिए पढ़ते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। किस ईयर के लिए हम टैक्स पढ़ रहे हैं, क्योंकि उस ईयर में टैक्स की रेट्स अलग होती हैं, कौन सी इनकम टैक्सेबल होती है, कौन सी इनकम टैक्स फ्री होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अभी जो बजट आप लोगों का गया है वो बजट दो हज़ार चौबीस गया है। वो क्या गया है? बजट दो हज़ार चौबीस। तो जो बजट दो हज़ार चौबीस गया है बच्चों, बजट दो हज़ार चौबीस गया है, वो गया है आपका फाइनेंशियल ईयर चौबीस पच्चीस के लिए। कौन से फाइनेंशियल ईयर के लिए? चौबीस पच्चीस की। जो अब एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस को जब आपका फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होगा तो उस ईयर में जो भी बजट दो हज़ार चौबीस में इनकम्स और टैक्स के बारे में इन्होंने प्रोविजंस रखे हैं वो सारे अप्लाई हो जाएंगे, वो सारे अप्लाई हो जाएंगे। और इससे पीछे जो अभी आप इंटर लेवल पर पढ़कर आ रहे हैं वो बजट दो हज़ार तेईस पढ़कर आ रहे हैं। जो इंटर लेवल पर आप पढ़कर आ रहे हैं वो बजट दो हज़ार तेईस पढ़कर आ रहे हैं। तो जो बजट दो हज़ार तेईस पढ़कर आ रहे हैं वो फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस के लिए पढ़कर आ रहे हैं। कौन से ईयर के लिए? फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस। तो मैं अब आपको एक बहुत अच्छी चीज बता देता हूं, आपको इसमें बहुत सहूलियत भी होगी और बहुत हल्का महसूस होगा। हल्का क्यों महसूस होगा? क्योंकि जो बजट दो हज़ार तेईस आप पढ़कर आ रहे हैं इंटर लेवल पे, ठीक है, वो इंटर लेवल का जो बजट दो हज़ार तेईस है, वहां जो टैक्स की रेट्स प्रिस्क्राइब थी, वहां जो इनकम्स प्रिस्क्राइब थी, किस पर टैक्स है किस पर टैक्स नहीं है, वो as it is carry forward हुआ है बजट दो हज़ार चौबीस में। या मैं दूसरे शब्द में कहूं कि बजट दो हज़ार चौबीस में इनकम टैक्स में किसी प्रकार का कोई चेंज नहीं है। जब निर्मला सीतारमन जी बजट को अनाउंस कर रही थी तो उन्होंने साफ कहा there is no changes in tax, there is no changes in tax. Tax mean आपको जो पुराना याद है वही आपके यहां काम में आ जाएगा। सबसे अच्छी बात यह है कि आपको नया कुछ अलग से करने की आवश्यकता नहीं है। जो आप पढ़कर आए हैं उसको थोड़ा और डिटेल्ड में पढ़ेंगे और जो नहीं पढ़कर आए उसको पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि यहां पर छोड़ना कुछ भी नहीं है। बहुत वाइड है आपका डायरेक्ट टैक्स, बहुत क्लासेस लगती हैं वाइड इसमें आपके डायरेक्ट टैक्सेशन में, तो आपको उसी हिसाब से अपने आप को मैनेज करना होगा और उसी हिसाब से आपको अपनी स्टडी को प्लान करना होगा, ठीक है। तो जो बजट दो हज़ार चौबीस है वो फाइनेंशियल ईयर चौबीस पच्चीस के लिए है। तो जाहिर सी बात है अगर मेरा फाइनेंशियल ईयर, जिसे आप प्रीवियस ईयर भी कहते हैं, चौबीस पच्चीस, तो आपका असेसमेंट ईयर हो जाएगा कौन सा, दो हज़ार पच्चीस छब्बीस, दो हज़ार पच्चीस छब्बीस। इससे पीछे जो आप पढ़कर आ रहे हैं, इससे पीछे जो आप पढ़कर आ रहे हैं वो बजट दो हज़ार तेईस पढ़कर आ रहे हैं, जिसमें आपका फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस था और असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस था। असेसमेंट ईयर कौन सा था, चौबीस पच्चीस। तो मैं अब आपको यह बता दूं कि जैसे ही इकतीस मार्च चौबीस जाएगी, अब जब सब लोग अपनी इनकम को डिक्लेयर करेंगे, उस इनकम पर जो टैक्स देंगे, जो अब रिटर्न्स फाइल होंगी, जो अब इनकम का डिक्लेरेशन होगा भारत सरकार के सामने, वो असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस के लिए होगा। जाहिर सी बात है, क्योंकि इकतीस मार्च चौबीस एंड होते ही इकतीस मार्च चौबीस एंड होते ही चौबीस पच्चीस के लिए क्या भरी जाएंगी, रिटर्न्स भरी जाएंगी, रिटर्न्स भरी जाएंगी। तो अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनिएगा। ये जो बजट दो हज़ार तेईस है, फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस, असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस, ये आपके दिसंबर अटेम्प्ट के लिए। हालांकि आप इतनी जल्दी अटेम्प्ट देंगे नहीं, लेकिन मैं फिर भी आपको बता दूं कि ये जो दिसंबर दो हज़ार चौबीस का जो अटेम्प्ट अब लगेगा फाइनल लेवल का, उसमें बजट दो हज़ार तेईस ही आएगा, यानी कि असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस आएगा, असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस आएगा। लेकिन अगर आप नेक्स्ट ईयर एग्जाम देते हैं, दो हज़ार पच्चीस में एग्जाम देते हैं, तो बजट दो हज़ार चौबीस आएगा, दो हज़ार चौबीस आएगा। तो यह आपको ध्यान में रखना है कि जिस ईयर में आप जिस ईयर में आप एग्जाम देते हैं उससे जस्ट पीछे वाला बजट आप लोगों के आता है, आप लोगों के आता है। ठीक है यहां तक ओके। सो हम, मैंने जैसा कि कहा there is no changes, तो मैं कहूं कि मैं बजट तेईस पढ़ा रहा हूं या मैं बजट चौबीस पढ़ा रहा हूं, बात एक है बच्चों, there is no changes. हम साथ में बोलेंगे कि ये तेईस के लिए भी है और ये बजट दो हज़ार चौबीस का भी है। Is it clear यहां तक? ठीक है। सो, हम जो पढ़ रहे हैं वो एक बार के लिए मैं मान लेता हूं कि हम फाइनेंशियल ईयर चौबीस पच्चीस के लिए पढ़ रहे हैं, असेसमेंट ईयर पच्चीस छब्बीस के लिए कर रहे हैं। क्लियर है यहां तक? ओके। अच्छा जी, इंटर लेवल पर जो आपने इनकम्स निकाली, जो इनकम को कैलकुलेट किया, वो पांच हेड्स में किया होगा बच्चों, वो पांच हेड्स में किया होगा। अभी मैं आप लोगों को सिलेबस के बारे में भी डिस्कस करूंगा कि हमारा सिलेबस क्या है, ठीक है, उसके बारे में भी डिस्कस करूंगा। तो हम यहां पर इनकम की अगर बात करूं तो इनकम को जैसा कि आप इंटर लेवल पर पढ़ के आए हैं, पांच हेड्स में डिवाइड किया हुआ है, salary, house property, business profession, capital gain other sources, ठीक है। और पांचों हेड्स में से इंटर लेवल में से क्वेश्चन आता है, इंटर लेवल पे क्वेश्चन आता है, पांचों हेड्स में से आता है, लेकिन फाइनल लेवल पे आपको इन पांच हेड्स में से जो इंपॉर्टेंट करना है वो तीन ही हेड्स करने हैं। वो कितने हेड्स करने हैं? तीन ही हेड्स करने हैं। थोड़ी बहुत नॉलेज मुझे सैलरी हेड की है कि ठीक है सैलरी में ये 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 ग्रॉस सैलरी होती है, उसमें एक पचास हजार का स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलता है। हाउस प्रॉपर्टी में रेंट रिसीव होती है, उसमें थर्टी परसेंट का डिडक्शन मिलता है। इतनी नॉलेज भी बहुत है फाइनल में, क्योंकि सैलरी और हाउस प्रॉपर्टी से क्वेश्चन पिक नहीं होता है। क्वेश्चन जो पिक होता है वो तीन हेड से पिक होता है बच्चों, एक बिजनेस प्रोफेशन, एक कैपिटल गेन और एक अदर सोर्सेस, और एक अदर सोर्सेस। तो हम जो इनकम पढ़ेंगे वो तीन हेड्स की पढ़ेंगे और फिर उसके ऊपर क्या निकालेंगे? टैक्स निकालेंगे। तो अभी जो अपन स्टार्ट कर रहे हैं वो इनकम वाले पार्ट को ना लेकर मैं टैक्स वाला स्टार्ट कर रहा हूं कि अभी जो आपका टैक्स स्ट्रक्चर चल रहा है, टैक्स स्ट्रक्चर किस किस का चलेगा ये आपको भली भांति पता होगा। इंटर में आप पढ़कर आए होंगे कि इनकम टैक्स एक्ट में इन्होंने पर्सन की डेफिनेशन दी हुई है। किसकी डेफिनेशन दी हुई है? पर्सन की डेफिनेशन दी हुई है। इनकम टैक्स एक्ट में यह बताया गया है कि इनकम कमाने वाले सात लोग होते हैं। इनकम कमाने वाले कितने लोग होते हैं? सात लोग होते हैं। पहला इंडिविजुअल, दूसरा H U F Hindu undivided family, तीसरा पार्टनरशिप फर्म, चौथा कंपनी, पांचवा A O P association of person, छठा B O I body of individual, and सातवां आर्टिफिशियल पर्सन, आर्टिफिशियल पर्सन। तो ये जो सात लोग हैं, ये सात लोग इनकम अर्न करते हैं और उस इनकम के ऊपर क्या देते हैं? टैक्स देते हैं। उस इनकम के ऊपर क्या देते हैं? टैक्स देते हैं। तो हम लोग यहां पर फाइनल लेवल में, हो सकता है इंटर लेवल पे आप लोग सिर्फ और सिर्फ इंडिविजुअल का या फर्म का कर कर आए हो, ठीक है, कंपनी के बारे में इतना नहीं पूछता, A O P B O I by chance नहीं आता तो हम पढ़ते भी नहीं है, लेकिन यहां आपको सारे पढ़ने होंगे, यहां आपको सारे पढ़ने होंगे, सारे असेसीज जितने भी हैं, जितने भी पर्सन्स हैं, उनकी टैक्स रेट्स क्या हैं, उनकी इनकम्स कैसे कैलकुलेट होती है, वो सब कुछ आपको फाइनल लेवल पे देखना होगा, फाइनल लेवल पे देखना होगा। तो मैं आप लोगों को जो स्टार्ट कर रहा हूं वो एक बार के लिए टैक्स रेट से स्टार्ट कर रहा हूं कि टैक्स रेट्स क्या चल रही है। बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में कोई चेंजेस है नहीं, तो हम टैक्स रेट दो हज़ार तेईस की ही पढ़ रहे हैं, क्योंकि ये यूं की यूं कैरी फॉरवर्ड होके बजट दो हज़ार चौबीस में आई है, यूं की यूं कैरी फॉरवर्ड होके बजट दो हज़ार चौबीस में आई है। Is it clear? Okay, so let's start with the tax rates for the individual. हम इंडिविजुअल की टैक्स रेट स्टार्ट कर रहे हैं। Meanwhile please note down this, so आप लोगों को थोड़ा सा बेसिक आइडिया होगा कि हमारा फाइनेंशियल ईयर असेसमेंट ईयर क्या है, ठीक है, प्लीज नोट डाउन।
हाँ जी, so let's start with the tax rates for individual. Tax rates for individual. तो बच्चों मैं ये असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस और असेसमेंट ईयर पच्चीस छब्बीस दोनों के लिए बता रहा हूं, सेम ही है, दोनों के लिए बता रहा हूं, सेम ही है। Tax rates for individual, tax rates for individual, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं टैक्स रेट्स फॉर इंडिविजुअल में old scheme, old scheme, new scheme, old scheme, new scheme. ये आप लोगों को पता ही होगा कि इंडिविजुअल की जो टैक्स इन्होंने प्रिस्क्राइब की हुई है एक्ट में, वो दो स्कीम में प्रिस्क्राइब की हुई है, एक ओल्ड स्कीम और एक न्यू स्कीम। अच्छा, न्यू स्कीम कौन से सेक्शन में प्रिस्क्राइब्ड है ये हमें पता है। हाँ सर, ये एक सौ पंद्रह बी ए सी में प्रिस्क्राइब्ड है, ये एक सौ पंद्रह बी ए सी में प्रिस्क्राइब्ड है न्यू स्कीम। क्लियर है यहां तक? ओके, सो हम ओल्ड स्कीम में, हमें पता है कि ओल्ड स्कीम में तो हम एज वाइज जो है वो टैक्स निकालते हैं, तो एज वाइज के लिए एक बार डिस्कस देख लेते हैं, आप लोगों को पता है, ठीक है, लेकिन पांच मिनट लगेगी, अपन लिख लेते हैं इसको, ठीक है। तो ओल्ड स्कीम में age less than sixty year, हम चेक करेंगे कि इंडिविजुअल की उम्र क्या है, या तो वो साठ साल से नीचे होगा या एज सिक्सटी ईयर और more but less than eighty year, या उसकी उम्र साठ साल या उससे ज्यादा होगी लेकिन अस्सी साल से कम होगी। And the third and third age eighty year और more, age eighty year और मोर। और मैं आपको बता दूं, न्यू स्कीम में एज का कोई क्राइटेरिया नहीं है इंडिविजुअल के लिए। न्यू स्कीम में एज का कोई क्राइटेरिया नहीं इंडिविजुअल के लिए, यानी कि आपकी एज कुछ भी हो, अगर आप न्यू स्कीम में हो तो न्यू स्कीम में इन्होंने एक ही स्लैब डाली हुई है, बस हमें वही स्लैब्स देखनी है, ठीक है। सो अगर सिक्सटी ईयर से कम है तो सर ये तो हमें बहुत अच्छे से पता है कि up to two fifty there is no tax, above two fifty but up to five lakh five percent above five lakh but up to ten lakh, please note down, ये लिखा हुआ है मेरे पास, ऐसा नहीं होना चाहिए ट्वेंटी परसेंट, क्योंकि फाइनल में नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। और आप ये देखेंगे कि आपने काफी कुछ लिखा है डायरेक्ट टैक्स की क्लासेस में, ठीक है। सो प्लीज अच्छे से नोटबुक बनाएं, अच्छे से सारा सब कुछ लिखा है, मैं जो भी आप लोगों को लिखवा रहा हूं, ठीक है। अच्छा जी, above five lakh but up to ten lakh twenty percent and above ten lakh thirty percent. तो ढाई से पांच लाख तक पांच परसेंट है, पांच से दस लाख बीस परसेंट है, ये ट्वेंटी परसेंट है ना, and ten lakh above thirty percent. ये कब है? जब एज सिक्सटी इयर्स बिलो है, जब एज सिक्सटी ईयर या उससे ज्यादा है या अस्सी साल से कम है, तो फिर बच्चों थोड़ा सा इन्होंने छूट दी है कि उन्होंने कहा कि ठीक है अप टू थ्री लाख नील कर दीजिए, अप टू थ्री लाख क्या कर दीजिए, नील कर दीजिए। फिर तीन लाख से ज्यादा है, above three lakh but up to five lakh tax five percent है, above five lakh but up to ten lakh twenty percent है, above ten lakh thirty percent, above ten lakh thirty percent, ठीक है यहां तक। और एटी इयर्स या इससे ज्यादा है तो थोड़ा सा इन्होंने और रियायत बरती है, कहा कि ठीक है फाइव लाख तक कोई टैक्स मत दीजिए, लेकिन अगर आप पांच लाख से ज्यादा कमाते हैं but up to ten lakh हैं, पांच से दस लाख के बीच में हैं, तो आपको सीधे बीस परसेंट टैक्स देना होगा। और दस लाख के ऊपर अगर आप कमाते हैं तो आपको थर्टी परसेंट टैक्स देना होगा। तो अच्छा, इन्हें एक नाम भी दिया है ना बच्चों, सिक्सटी या उससे ज्यादा और अस्सी साल से कम को यहां सीनियर सिटीजन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Senior citizen. तो ये सीनियर सिटीजन है और ये सुपर सीनियर सिटीजन है, सुपर सीनियर सिटीजन, क्योंकि कई बार एज ना देकर ये वर्ड यूज कर लेते हैं कि Mister X a super senior citizen. So we have to know a super senior citizen, that's mean a person eighty years or more, वो अस्सी साल या इससे ज्यादा का है, ठीक है यहां तक। Okay, so this is your old scheme tax rates, old scheme tax rates. Let's start with the new scheme. New scheme में इन्होंने क्या किया है, हाँ जी, तो न्यू स्कीम में बच्चों एज का कोई क्राइटेरिया नहीं है, आपकी एज कितनी भी हो आपका टैक्स स्लैब वही रहेगा। तो यहां इन्होंने कहा कि थ्री लाख तक टैक्स मत दीजिए, निल, यहां तीन लाख तक छूट है नई स्कीम में। क्लियर है? अगर तीन लाख से ज्यादा कमाते हैं, अबव थ्री लाख है but up to six lakh है, तो टैक्स कितना है? Five percent. अगर अबव सिक्स लाख है but up to nine lakh है तो टेन परसेंट है। अबव नाइन लाख है but up to twelve lakh है तो टैक्स है आपका fifteen percent. Above twelve lakh है but up to fifteen lakh है तो टैक्स है ट्वेंटी परसेंट। और अबव फिफ्टीन लाख है तो टैक्स है थर्टी परसेंट। ये फिफ्टीन लाख है ना, अबव फिफ्टीन लाख है तो टैक्स है आपका थर्टी परसेंट। तीन तीन लाख का गैप चल रहा है, थ्री थ्री लाख का गैप चल रहा है, ठीक है। थ्री लाख, फिर three to six, six to nine, nine to twelve, twelve to fifteen, fifteen above, and rates है पांच, दस, पंद्रह, बीस, तीस, ठीक है। बीस के बाद डायरेक्ट क्या है? Thirty percent, thirty percent. Okay, so this is your new scheme, section one fifteen B A C. Please note down this. फिर इसके हम आगे का देखते हैं। अच्छा, हमें यह बहुत अच्छे से पता है कि section one fifteen C new scheme अगर आप ऑप्ट करते हैं तो आपको कुछ रेस्ट्रिक्शंस होंगी, ठीक है। वो रेस्ट्रिक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आप न्यू स्कीम ऑप्ट करते हैं तो कुछ एक इन्होंने डिडक्शंस एंड एग्जम्पशंस को विड्रॉ कर ली कि अगर आप कोई न्यू स्कीम ऑप्ट करते हैं तो जो डिडक्शन, जो एग्जम्पशन आपको ओल्ड स्कीम में मिलती थी वो यहां पे नहीं मिलेगी। और ये आप लोगों को नॉलेज होगी कि डिडक्शन एंड एग्जम्पशंस क्या होती हैं। डिडक्शंस एंड एग्जम्पशंस क्या होती हैं? तो डिडक्शन को जो डिफाइन किया है इनकम टैक्स एक्ट में, इनकम टैक्स एक्ट में वो डिफाइन किया है कि डिडक्शंस होती हैं कि पहले वो इनकम का पार्ट बनेगी, पहले इनकम का पार्ट बनेगी, फिर उसमें से कुछ हिस्सा माफ कर दिया जाएगा, टैक्स फ्री हो जाएगा, उसमें से कुछ हिस्सा माफ कर दिया। और एग्जम्पशन होती है जो स्टार्टिंग से ही टैक्स फ्री होती है, स्टार्टिंग से ही टैक्स फ्री होती है, आपकी टोटल इनकम का पार्ट बनती ही नहीं है, आपकी टोटल इनकम का पार्ट बनती ही नहीं है, वो एग्जम्पशंस होती है। लेकिन डिडक्शन पहले टोटल इनकम का पार्ट बनती है, उसके बाद कुछ आपको डिडक्शंस मिलती है, ठीक है। इसके अलावा इन्वेस्टमेंट की भी आपको डिडक्शंस मिलती हैं कि अगर आप इनकम कमाते हैं तो उस इनकम में से जितना हिस्सा आप एज अ इन्वेस्टमेंट यूज करते हैं उसमें भी, जैसे L I C premium, medical insurance, donation वगैरह वगैरह, वो हम देखेंगे आगे, इसकी भी आपको डिडक्शंस मिलती है। लेकिन ये सब कहां मिलेगी? ओल्ड स्कीम में, न्यू स्कीम में नहीं मिलती है। ये मैं आप लोगों को लिखवाऊंगा कि न्यू स्कीम में क्या क्या रेस्ट्रिक्शंस इन्होंने डाली हुई हैं, ठीक है। So please note down this, then we will start further of this provision.
Sir month के सेकंड सेकंड हाफ मंथ के सेकंड हाफ में उन्होंने माल मंगाया, तो अगले महीने उसकी अगले महीने की
हाँ जी, तो टैक्स रेट्स हमने लिख लिए हैं, ठीक है। रेस्ट्रिक्शंस मैं आप लोगों को बता दूंगा। अच्छा, टैक्स की कैलकुलेशन करना हमें आती है, ठीक है। हाँ, डिफरेंस के बेसिस पे निकालते हैं कि आज अगर मेरी इनकम चार लाख रुपए है तो और मेरी उम्र साठ साल से नीचे है, ठीक है, तो ढाई लाख तक मुझे टैक्स नहीं देना। ढाई के ऊपर जितना ऊपर जा रहा है, चार लाख, डेढ़ लाख, उसका फाइव परसेंट, ठीक है। तो स्लैब के ऊपर जितना डिफरेंस जाता है उस डिफरेंस का ही आपको टैक्स लगता है। और आप किस स्लैब में जा रहे हैं, आप पांच परसेंट में हैं, बीस परसेंट में हैं, तीस परसेंट में। तो टैक्स की कैलकुलेशन आप इंटर में अच्छे से सीख के आए, फिर भी हम करेंगे, ठीक है। अभी हम इसके आगे देख लेते हैं। अब आपने अगर टैक्स निकाल लिया तो टैक्स निकालने के बाद जो स्टार्ट होता है बच्चों, वो स्टार्ट होता है सरचार्ज। टैक्स निकालने के बाद यहां पर सरचार्ज भी है, ठीक है, वो सरचार्ज भी हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। वो टैक्स के ऊपर लगता है, टैक्स ऑन सरचार्ज होता है, टैक्स ऑन सरचार्ज। तो सरचार्ज हम इंडिविजुअल के लिए देख लेते हैं कि इंडिविजुअल के लिए जो सरचार्ज है वो क्या है। तो इसके नीचे लिखें आप, टैक्स रेट फॉर इंडिविजुअल हो गया, इसके नीचे लिखें
एक बार
Surcharge for individual, surcharge for individual कब लगता है? टैक्स के ऊपर लगता है, लेकिन कितनी इनकम पर लगता है वो हमें देखनी होगी, कितनी इनकम पर लगता है वो हमें देखनी होगी। और अगेन मैं वही कह रहा हूं आपको, assessment year twenty four twenty five और assessment year twenty five twenty six एक ही है, एक ही है, यूं की यूं उठ के आया है। हाँ जी, अगेन सरचार्ज भी दो ही पार्ट्स में बांटा हुआ है बच्चों, ओल्ड स्कीम के लिए अलग है और न्यू स्कीम के लिए अलग है, ओल्ड स्कीम के लिए अलग है और न्यू स्कीम के लिए अलग है, ठीक है। तो जो ओल्ड स्कीम में इन्होंने सरचार्ज रखा है, ओल्ड स्कीम में जो इन्होंने सरचार्ज रखा है वो सरचार्ज है, ये कह रहे हैं कि अगर टोटल इनकम फिफ्टी लाख तक है, अप टू फिफ्टी लाख है, तो सरचार्ज आपको नहीं लगेगा। टैक्स के ऊपर जो एक्स्ट्रा टैक्स है, ये आप कह सकते हैं सरचार्ज का मतलब टैक्स के ऊपर टैक्स, एक एक्स्ट्रा टैक्स, एक एक्स्ट्रा बर्डन असेसी के ऊपर डाला हुआ है। लेकिन अगर टोटल इनकम पचास लाख तक है तो फिर आपको सरचार्ज नहीं देना, नहीं देना। लेकिन अगर आपकी टोटल इनकम पचास लाख से ज्यादा है, अबव फिफ्टी लाख है, but up to one crore है, but up to one crore है, तो जो सरचार्ज है वो आपका टेन परसेंट है। अगर आपकी total income above one crore है but up to two crore है, एक से दो करोड़ के बीच में है, तो आपका सरचार्ज है बच्चों पंद्रह परसेंट। आपका सरचार्ज कितना है? पंद्रह परसेंट। अगर टोटल इनकम दो करोड़ से ज्यादा है but up to five crore है, तो सरचार्ज है पच्चीस परसेंट टैक्स के ऊपर। और अगर टोटल इनकम पांच करोड़ से ज्यादा है तो सरचार्ज है बच्चों सैंतीस परसेंट, सरचार्ज है सैंतीस परसेंट। यह है ओल्ड स्कीम में, यह है आपका ओल्ड स्कीम में। न्यू स्कीम में जो सरचार्ज इन्होंने प्रिस्क्राइब किया है वो क्या है न्यू स्कीम में? न्यू स्कीम में इन्होंने कहा सेम कि पचास लाख तक कोई सरचार्ज नहीं है यहां पर भी। If total income up to fifty lakh nil है, ठीक है। If total income above fifty lakh but up to one crore surcharge दस परसेंट है। If total income, total income की बात कर रहा हूं मैं, है ना, if total income above one crore but up to two crore पंद्रह परसेंट है, कोई चेंज नहीं आ रहा है ना यहां तक, बिल्कुल। और if total income above two crore है तो सरचार्ज है पच्चीस परसेंट, और ये यहां तक ही है, अप टू नहीं। दो करोड़ के ऊपर अब जितनी भी है वहां सरचार्ज पच्चीस परसेंट ही है। इन्होंने पिछले साल बजट दो हज़ार तेईस में, पिछले साल, इस साल नहीं, पिछले साल बजट दो हज़ार तेईस में डिक्लेयर किया था कि न्यू स्कीम में सरचार्ज रिड्यूस किया जा रहा है सैंतीस परसेंट से पच्चीस परसेंट, सैंतीस परसेंट से पच्चीस परसेंट, ठीक है यहां तक। तो यहां पे बच्चों हाईएस्ट सरचार्ज जो है ओल्ड स्कीम में वो सैंतीस परसेंट है, बट वो पांच करोड़ के ऊपर है, और यहां पे सैंतीस की ऐसी कोई रेट ही नहीं है। दो करोड़ के ऊपर आप कितना भी अर्न कर रहे हैं आपका सरचार्ज कितना रहेगा, पच्चीस परसेंट रहेगा। ये पिछली बार की अमेंडमेंट थी बजट दो हज़ार तेईस की, इन्होंने सरचार्ज को न्यू स्कीम में रिड्यूस कर दिया सैंतीस परसेंट से पच्चीस परसेंट, ठीक है, प्लीज नोट डाउन। हाँ जी, नोट डाउन। चलिए, सो अब एक बार अपन कंप्यूटेशन देख लेते हैं टैक्स का, कि कंप्यूटेशन किस तरह से प्रेजेंट करना है हमको इंडिविजुअल के लिए, क्योंकि इसमें हेल्थ सेस भी लगता है बच्चों फोर परसेंट का, तो मैं आप लोगों को वो भी बता देता हूं। तो आप एक काम करिए, नेक्स्ट लिखिए computation of tax liability of individual, computation of tax liability of individual, of individual, ठीक है, कि किस तरह से आपको कंप्यूटेशन बनाना है टैक्स लाइबिलिटी का। इनकम का कंप्यूटेशन तो आप बना ही लेंगे, इनकम का कंप्यूटेशन वही फाइव हेड्स ऑफ की इनकम लिखेंगे, ठीक है, इनकम फ्रॉम सैलरी, फिर उसके नीचे इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी अगर है तो, income from business profession, income from capital gain, income from other sources, इन पांचों का टोटल होता है। टोटल को क्या बोलते हैं बच्चों? ग्रॉस टोटल इनकम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Gross total income. यह मैं आगे बताऊंगा आप लोगों को, don't worry, अभी मैं थोड़ा सा मेमोराइज करने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। तो ग्रॉस टोटल इनकम आता है। ग्रॉस टोटल इनकम के बाद में हम लेस करते हैं deduction under chapter six A, हम लेस करते हैं डिडक्शंस कौन से, अंडर चैप्टर सिक्स ए के एटी सी से एटी you, याद है ना, eighty C, eighty triple C, eighty C C D, eighty D, eighty G, G G A, G G B, G G C, तो ये जो एटी सी से लेके एटी यू के डिडक्शन है ये माइनस होते हैं। माइनस होने के बाद जो आती है वो होती है आपकी टोटल इनकम। इसे आप टोटल इनकम भी बोल सकते हैं, इसे आप नेट इनकम भी बोल सकते हैं, इसे आप टैक्सेबल इनकम भी बोल सकते हैं, एक ही बात होती है। इसे आप क्या टोटल इनकम भी बोल सकते हैं, इसे आप नेट इनकम भी बोल सकते हैं और इसे आप टैक्सेबल इनकम भी बोल सकते हैं, ठीक है। अच्छा जी, तो कंप्यूटेशन जो है टैक्स लाइबिलिटी का वो हमें देखनी है, तो वो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले तो हम जो टैक्स निकालेंगे, टैक्स ऑन टोटल इनकम, कि टोटल इनकम मेरी जितनी भी आई उसके ऊपर जो भी टैक्स आ रहा है वो हम निकाल लेंगे। तो बच्चों मैं आपको बता दूं कि ये जो टैक्स आप निकालते हैं ना, ये टैक्स बेसिकली दो तरीके से होगा। आपका कुछ इनकम पर स्लैब लगेगी और कुछ इनकम आपकी फ्लैट रेट से भी होती है। कुछ इनकम पर तो स्लैब रेट लगती है और कुछ इनकम पर फ्लैट रेट लगती है। जो आप पीछे भी पढ़कर आ रहे हो ये स्लैब पढ़कर आ रहे हो, ढाई से पांच, पांच से दस, या तीन से पांच, या तीन से छह, छह से नौ, ये सब क्या है, स्लैब है। तो कुछ इनकम को स्लैब लगती है और कुछ इनकम को फ्लैट लगती है। कुछ इनकम पर लगती है, जैसे कि लॉटरी, लॉटरी पर थर्टी परसेंट टैक्स है, वहां स्लैब नहीं लगता, वहां स्लैब नहीं लगता, बताऊंगा मैं, don't worry about that, ठीक है। कैपिटल गेन है, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है, शेयर्स के ऊपर अगर स्टॉक एक्सचेंज से बेचते हो फिफ्टीन परसेंट टैक्स है। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है, अगर कोई आप प्रॉपर्टी बेचते हो, ठीक है, और आपको कैपिटल गेन हो गया, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो गया, तो वहां ट्वेंटी परसेंट टैक्स है। तो कुछ इनकम्स ऐसी हैं जिन पर फ्लैट रेट लगती है और कुछ इनकम्स हैं इसके अलावा जिन पर स्लैब लगता है। तो इन दोनों को हम क्या कर लेंगे, टोटल कर लेंगे। इन दोनों का हम क्या कर लेंगे, टोटल कर लेंगे। तो किन पर फ्लैट रेट है वो मैं आपको अभी बता दूंगा कि किन किन इनकम पर मोटा मोटा आपका फ्लैट रेट लगता है। इसके बाद जब आप टैक्स निकाल लेंगे टोटल इनकम पर तो दो चीजें होंगी, या तो बच्चों आपको रिबेट मिलती है अंडर सेक्शन सत्तासी ए में, रिबेट मिलती है अंडर सेक्शन सत्तासी ए में। अब ये जो रिबेट मिलती है सत्तासी ए में, अच्छा पहले मैं एक काम करता हूं, पहले मैं आप लोगों को ओल्ड स्कीम के अकॉर्डिंग ही कंप्यूटेशन बता देता हूं। ओल्ड स्कीम में अब ये सत्तासी ए की रिबेट क्या है मैं आगे डिस्कस करूंगा आप लोगों से, ओल्ड स्कीम की रिबेट क्या है ये मैं आगे डिस्कस करूंगा आप लोगों से, लेकिन अभी आप सुन लें। अगर आपकी टोटल इनकम पांच लाख तक है, अगर आपकी कितनी टोटल इनकम पांच लाख रुपए तक है, तो फिर आपको रिबेट मिल जाएगी सत्तासी ए में। तो सत्तासी ए में रिबेट मिलती है if total income if total income up to five lakh, up to five lakh, यानी कि ओल्ड स्कीम में अगर आपकी टोटल इनकम पांच लाख रुपए तक है, ओल्ड स्कीम अगर आप ऑप्ट करते हैं, ओल्ड स्कीम में अगर आप रहते हैं और आपकी टोटल इनकम पांच लाख रुपए तक है, तो फिर आपको रिबेट मिल जाएगी टैक्स की, जो भी टैक्स आएगा। अच्छा यार रिबेट कितनी है मैं वो भी आप लोगों को लिखवा देता हूं। यहां बच्चों रिबेट है यहां रिबेट है, टैक्स जो आपने निकाला और twelve thousand five hundred whichever is lower, tax और twelve thousand five hundred whichever is lower, जो दोनों में कम होगा। सपोज आपने जो भी आपकी टोटल इनकम आई उस पर टैक्स आया टेन थाउजेंड, उस पर टैक्स कितना आया, टेन थाउजेंड आया, तो टेन थाउजेंड और ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड दोनों में कम क्या है, टेन थाउजेंड, तो टेन थाउजेंड। इसको इस तरह से भी ले सकती हो कि ये जो रिबेट है इससे ज्यादा नहीं हो सकती, माइनस में थोड़ी ले लेंगे, तो जितना टैक्स होगा उतनी रिबेट होगी, और मैक्सिमम टैक्स जो होगा वो बारह पांच सौ ही आएगा बच्चों। मैं ये और बता दूं आपको, बताओ आप मुझे पांच लाख रुपए तक, पांच लाख रुपए तक अगर आपकी इनकम है तो सबसे कम जो बेसिक है वो ढाई लाख तक छूट है आपको, वहां तो तीन है वहां पांच है, ठीक है, तो पांच वाले की तो बात ही कम हो गई, वहां तो रिबेट लेने की जरूरत ही नहीं है, पांच लाख तक वैसे ही टैक्स फ्री है। अगर आपकी टोटल इनकम, आपकी एज सिक्सटी इयर्स कम है और ढाई तक आप फ्री हो, तो ढाई से लेकर पांच लाख तक का डिफरेंस कितना आ रहा है, ढाई लाख, और ढाई लाख का पांच परसेंट कितना आएगा, बारह हजार पांच सौ, तो बारह हजार पांच सौ मैक्सिमम ही है। तो आप इससे ज्यादा रिबेट ले ही नहीं पाओगे, तो जितना टैक्स होगा उतनी आपकी मैक्सिमम रिबेट होगी, आपको इस तरह से लेना है, ठीक है। तो फिर भी मैंने लॉ के अकॉर्डिंग आपको प्रोविजन लिखवा दिया, टैक्स और twelve thousand five hundred whichever is lower. लेकिन ये रिबेट आप सत्तासी ए में जो प्रिस्क्राइब्ड है ये बच्चों आप कब लेंगे, जब आपकी टोटल इनकम पांच लाख रुपए होगी, जब आपकी टोटल इनकम पांच लाख रुपए होगी, ठीक है। इसके बाद हम प्लस करेंगे सरचार्ज। अब सरचार्ज कब लगेगा, पचास लाख तक तो है ही नहीं, तो पचास लाख के ऊपर सरचार्ज लगेगा। तो मुझे बताइए अगर सरचार्ज लगेगा तो रिबेट नहीं होगी, क्योंकि रिबेट तो पांच लाख तक ही मिलती है, और अगर रिबेट ले रहे हो तो सरचार्ज नहीं लगेगी। हो सकता है दोनों ही ना हो। वो कब होगा, जब टोटल इनकम पांच लाख से तो ज्यादा हो और पचास लाख से कम हो, क्योंकि पचास लाख से ज्यादा सरचार्ज लगता है, तो हो सकता है दोनों भी ना हो। तो ये डिपेंड करता है आपकी टोटल इनकम क्या है। तो if total income above fifty lakh, तो जो भी आपकी टोटल इनकम आ रही है उस पर जो भी सरचार्ज आएगा वो सरचार्ज आप रिबेट ले रहे हैं। मैं पूरा कंप्यूटेशन बता रहा हूं, डिपेंड करता है अब आपका रिजल्ट क्या आ रहा है, ठीक है, लेकिन फिर भी मैंने आप लोगों को बता दिया। इसके बाद जो आता है उसे बोला जाता है टैक्स एंड सरचार्ज। अगर सरचार्ज लगाया है तो, और अगर सरचार्ज नहीं लगाया है तो सिर्फ और सिर्फ टैक्स। क्लियर है यहां तक? इसके बाद बच्चों आती है हेल्सेस।
इसकी रेट फिक्स है फोर परसेंट, इसकी रेट फिक्स है फोर परसेंट, जो किसके ऊपर लगेगा? टैक्स के ऊपर लगेगा। इसके बाद आती है टैक्स लाइबिलिटी, इसके बाद आती है टैक्स लाइबिलिटी। टैक्स लाइबिलिटी के बाद में कुछ आपने अगर एक्स्ट्रा दिया हुआ है भारत सरकार को टी डी एस के माध्यम से, टी सी एस के माध्यम से या एडवांस टैक्स के माध्यम से,
होते हैं, कुछ सरकार ने कुछ चीजें ऑटोमेटेड कर दी है।
ठीक है, वो इसमें से लेस हो जाएगा और उसके बाद जो आएगा उसे बोला जाएगा net tax liability. Net tax liability यह भारत सरकार को पे होगी अगर पॉजिटिव आ रही है तो, अगर पॉजिटिव आ रही है तो। अगर ये नेगेटिव आ जाती है, नेगेटिव कब आएगी कि टी डी एस, टी सी एस और एडवांस टैक्स, टी डी एस कटा आपका, टी सी एस कटा, आपने भारत सरकार को एडवांस टैक्स है लेकिन आपका टैक्स कम बन रहा था, लेकिन आपने जमा ज्यादा करा दिया, तो आप भारत सरकार से क्या लोगे? वापस लोगे वो टैक्स, उसे हम रिफंड बोलते हैं। तो ये अगर नेगेटिव आ गई तो वो रिफंड का पार्ट बनेगी, लेकिन अगर ये पॉजिटिव आई तो आपको भारत सरकार को टैक्स पे करना होगा। और ये राउंडिंग भी होगी बच्चों, राउंडेड ऑफ, इसको हम राउंडेड करेंगे टेन के मल्टीपल में, ये आप इंटर में पढ़कर आए होंगे under section two eighty eight B में, under section two eighty eight B में। तो ये आपका कंप्यूटेशन है ओल्ड स्कीम में, ओल्ड स्कीम में। न्यू स्कीम में क्या होगा? न्यू स्कीम में मैं न्यू स्कीम का कंप्यूटेशन भी आपको बता देता हूं, कोई चेंजेस नहीं है, सेम है, बस एक छोटा सा फर्क है। Computation of tax liability under new scheme, ठीक है, वही टैक्स ऑन टोटल इनकम से शुरू करेंगे। यहां जो टैक्स निकालेंगे वहां पर भी स्लैब लगेगी, फ्लैट लगेगी, जो भी आपकी है एज पर the situations. अब इसमें से जो माइनस करूंगा रिबेट, रिबेट यहां पर भी अवेलेबल है, रिबेट अंडर सेक्शन सत्तासी ए यहां पर भी अवेलेबल है, ठीक है सर। कौन से इंडिविजुअल पे है? सभी इंडिविजुअल पे है क्या? रेजिडेंट इंडिविजुअल पर है। किस पर है? रेजिडेंट इंडिविजुअल पे। आगे आऊंगा जब मैं सत्तासी ए आप लोगों को करवाऊंगा। अब यहां जो रिबेट अवेलेबल है वो है if total income up to seven lakh, या बच्चों रिबेट सात लाख तक अवेलेबल है। या रिबेट आपकी अगर टोटल इनकम सात लाख है तब भी आपको रिबेट मिल जाएगी। तो जब बजट आया था तो उस बजट में कहा गया कि सत्तासी ए की रिबेट न्यू स्कीम में बढ़ाकर सात लाख की जा रही है, सात लाख तक आपको टैक्स नहीं पे करना है। तो फिर यहां ने यहां पर इन्होंने प्रोविजन क्या लिखा होगा, अब आप देखिए सात लाख तक आप टैक्स निकाल के देखिए, तीन लाख तक टैक्स फ्री है, मैक्सिमम जो रिबेट आप ले सकते हो वो कितनी हो सकती है, वो आपका अगर सात लाख है आपकी टोटल इनकम तो सात लाख पे आप टैक्स निकालिएगा, तीन लाख तक तो क्या है टैक्स फ्री है, तीन से छह कितना डिफरेंस हुआ तीन लाख, पहली रेट क्या है पांच परसेंट, तीन से छह पे पांच परसेंट है, तीन लाख का पांच परसेंट कितना हो गया बच्चों पंद्रह हजार रुपए, कितना हो गया पंद्रह हजार रुपए। अब आओ आप छह से लेके सात लाख, वैसे तो छह से नौ की स्लैब है लेकिन आपकी टोटल इनकम सात लाख ही है तो आप सात लाख पे ही रुक गए, तो छह से सात का डिफरेंस कितना है एक लाख, छह से सात लाख का डिफरेंस कितना है एक लाख, और दूसरी रेट कितनी है, पांच के बाद दूसरी रेट कितनी थी टेन परसेंट, तो एक लाख का टेन परसेंट कितना हुआ, वन लाख का टेन परसेंट कितना हुआ दस हजार रुपए, तो उधर आपका पंद्रह आया इधर आपका दस आया, तो टोटल कितना हो गया पच्चीस हजार। This is the maximum rebate under new scheme, पच्चीस हजार रुपए, पच्चीस हजार रुपए जस्ट डबल है, यहां बारह पांच सौ था तो यहां पर इन्होंने इसको जस्ट डबल रिबेट कर दी, कितनी पच्चीस हजार रुपए। तो यहां पे इन्होंने लिखा जितना आपका टैक्स आ रहा है वो और पच्चीस हजार जो दोनों में कम होगा, whichever is lower, whichever is lower। ठीक है यहां तक ओके। अच्छा जी, प्लस करेंगे सरचार्ज, यहां पर भी प्लस करेंगे सरचार्ज, यहां पर भी सरचार्ज वही है, अगर आपकी टोटल इनकम पचास लाख से ज्यादा है, ठीक है, इसके बाद जो आएगा वो होगा आपका tax and surcharge, tax and surcharge. अब क्या करें, health cess four percent, health cess four percent tax liability आ गई। फिर इस टैक्स लाइबिलिटी में माइनस कर दिया वही कि मेरा टी डी एस कट के ऑलरेडी जमा है, मेरा टी सी एस करके ऑलरेडी जमा है, मेरे पास में एडवांस टैक्स की लाइबिलिटी आ रही थी तो मैंने एडवांस टैक्स भी जमा करा दिया, ठीक है। दस हजार से ऊपर आती है आपकी एडवांस टैक्स की लाइबिलिटी, हम आगे देखेंगे उसको। ये तीनों आपने लेस कर दिया, लेस करके जो आएगा this is net tax liability, जो राउंडेड ऑफ हो जाएगी टू एटी एट बी में, टू एटी एट बी में, दस के मल्टीपल में।
ठीक है यहां तक। तो ये आपका कंप्यूटेशन है under old scheme, under new scheme, under old scheme and under new scheme. अब हम जो नेक्स्ट पढ़ेंगे, नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, थोड़ा बहुत हम टैक्स की कैलकुलेशन कर लेते हैं, थोड़ा सा गो थ्रू भी हो जाएगा, चीजें और क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। कंप्यूटेशन में उसको फिट करना अपन एक बार सीख लेते हैं, फिर हम इसके आगे पढ़ेंगे H O F, partnership firm, company, ये सारा सब कुछ, ठीक है यहां तक। ओके, नोट करिए, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। चलिए।